रेत में खुद को दफन करने वाली ये मकडी है सैंट स्पाइडर ये मकडी दूसरे मकडियों की तरहां शिकार पकड़ने के लिए चाल नहीं बुनती बलकि शिकार पकड़ने के लिए खुद को पूरी तरहां रेत से धक लेती है रेत में दफन होने के बाद फिर बड़े ही पेशन्स से ये अपने शिकार का इंतजार करती है ये मकली बिना खाय पीए एक साल तक रेत में दबी रह सकती है जैसे ही कोई शिकार इसके पास आता है तो ये अचानक उस पर अटैक कर देती है और अपने देश दांतों से उसके बाड़ी में जहर इंजक्ट करके उसे मार डालती है